Hi friends, welcome to Everstudy Classes. तो my dear friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारी 5 मिनट सीरीज में। और आज जो topic UGC NET Paper 1 का डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ, उस टॉपिक का नाम है हायर एजुकेशन फाइनेंसिंग एजेंसी। और ये जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, जुड़ा है हमारे हायर एजुकेशन से। इस एजेंसी को प्यार से हेफा के नाम से भी बुलाया जाता है।
तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बता देते हैं। तो फ्रेंड्स, पेपर 2 कॉमर्स और मैनेजमेंट के लिए हमारे पास फ्री स्नैपशॉट नोट्स अवेलेबल हैं, unit wise previous year papers available हैं, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, प्रैक्टिकल यूनिट्स का अलग से वीडियो कोर्स अवेलेबल है, सारी यूनिट्स का फुल वीडियो कोर्स अवेलेबल है और इन सभी कोर्सेज का एक कंप्लीट कॉम्बो भी अवेलेबल है। और पेपर 1 जो कि जनरल पेपर है उसका भी मिनी कॉम्बो पैक जो है वो आप हमारी वेबसाइट www.everstudy.co.in से अवेल कर सकते हैं।
चलिए, तो माय डियर फ्रेंड्स, हेफा की आपसे बात करें तो हेफा एक जॉइंट वेंचर है, मतलब यहाँ पे दो एंटिटीज जुड़ी हैं। कौन कौन सी? MHRD, Ministry of Human Resource and Development, Government of India, और साथ ही साथ केनरा बैंक। फाइनेंस की बात आई तो बैंक तो चाहिए। केनरा बैंक को हमारे एमएचआरडी ने अपने साथ जोड़ लिया कि हम एक एंटिटी बनाते हैं जिस एंटिटी के थ्रू हमारे इंडिया के जो भी प्रीमियर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं हम उन्हें फाइनेंस प्रोवाइड करेंगे ताकि वहां पे हम कैपिटल एसेट्स एक्वायर कर सकें, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा बेटर कर सकें। तो माय डियर फ्रेंड्स, इस कंटेक्स्ट में एक और स्कीम यहाँ पे जो रेलेवेंट है उसका नाम है revitalising infrastructure and systems in education by 2020, 2022। तो राइज स्कीम है हमारे पास जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फाइनेंशियल ईयर 18-19 के बजट में अनाउंस करी थी। तो इसका ऑब्जेक्टिव भी यही है कि हमारे देश के अंदर एजुकेशन सिस्टम के का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है हम उसे इंप्रूव करें और इंप्रूव करने के लिए जो फाइनेंस हमें चाहिए वो फाइनेंस हमें दिलाएगा हेफा। हेफा को हमने एज अ सेक्शन 8 यानी कि नॉन प्रॉफिट कंपनी रजिस्टर किया है under the Companies Act as a government company. और साथ ही साथ क्योंकि ये फाइनेंस से जुड़ी है तो एज अ एनबीएफसी यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी भी इसे रजिस्टर करवाया है हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ। 31 मई 2017 को इसकी इनकॉर्पोरेशन हुई थी, इसकी शुरुआत हुई थी। जॉइंट वेंचर है एमएचआरडी और केनरा बैंक का, जिसके अंदर हमारी एमएचआरडी की पार्टिसिपेशन है 90% की और केनरा बैंक की लगभग 9% की पार्टिसिपेशन है। आज की डेट में इसका स्कोप जो है वो काफी एक्सपैंड हो गया है। हम स्कूल एजुकेशन को भी कवर कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंदर जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस आ रहे हैं उनको भी हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं।
तो माय डियर फ्रेंड्स, अगर बात करें कि हेफा का बर्थ कैसे हुआ था, तो माय डियर फ्रेंड्स इनिशियली हम इसे ट्रेस कर सकते हैं हमारे बजट 2016-17 के साथ, जहां पे हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने अनाउंस किया था कि we have decided to set up a higher education financing agency with an initial capital base of 2000 crore. It will be a not for profit organization. It will leverage funds, it will get funds from the market and also supplement them with donation and corporate social responsibility CSR funds. These funds will be used to finance improvement in infrastructure in our top institutions and will be serviced through internal accruals. तो बताया गया कि हम एक ऐसी एजेंसी बनाने वाले हैं जो कि एक नॉट प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होगी, इसमें पैसा मार्केट से आएगा और कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में भी जो कॉन्ट्रीब्यूशंस देना चाहते हैं वो भी इसको दे सकते हैं। ये अल्टीमेटली इंस्टीट्यूशंस को पैसे देगा ताकि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव कर सकें और इंस्टीट्यूशंस अपनी इंटरनल कमाई से इसके पैसे वापस लौटा देंगे। इसके विजन और मिशन की बात करें तो इसका विजन है कि हमारे इंडिया के जो भी प्रीमियर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो एक्सेल करें, टॉप 100 ग्लोबल रैंकिंग्स जो हैं कम से कम वहां पे पहुंच जाएं वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर बनाकर। मिशन है to provide timely finance at competitive interest rate for capital asset creation in India's educational institutions and supplement it with grants by channelizing CSR funds from the corporate and donations from the others. तो जैसा कि पहले आपसे बात किया कि इसका मिशन है कि हम हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को सस्ते दाम पे, कम ब्याज पे लोन्स दें, जिससे वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़े और हम इसे बूस्ट करेंगे सीएसआर फंड्स और डोनेशंस से। चलिए अगर बात करें नीड फॉर हेफा की, तो माय डियर फ्रेंड्स हेफा की रिक्वायरमेंट इसलिए है क्योंकि हमारे देश के जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो उनमें अभी भी एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए हमें फाइनेंस चाहिए जो कि हेफा से हमें यहाँ पे मिल जाएगा, और साथ ही साथ हमारे इंस्टीट्यूशंस को हम और ज्यादा इंप्रूव कर सकेंगे, उनकी कैपेबिलिटीज बढ़ा सकेंगे, जिससे हमारे इंडियन इंस्टीट्यूशंस भी टॉप रैंकिंग्स में हमें दिखेंगे। तो अगर आज की डेट में हम क्यूएस टॉप 100 रैंकिंग्स देखते हैं ग्लोबल लेवल पे, तो कोई इंडियन इंस्टीट्यूशन उनमें नहीं आता। तो ये चीज यहाँ पे हम दूर करना चाह रहे हैं। हमारे हायर एजुकेशन के अंदर नई इन्वेस्टमेंट्स लेकर आएंगे रिसर्च के अंदर, जिससे हमारा जो हायर एजुकेशन सिस्टम है वो रिवाइटलाइज हो जाएगा, वो यहाँ पे इंप्रूव हो जाएगा। इसके साथ साथ जब हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को लोन्स दिए जाएंगे और उनकी जिम्मेवारी होगी कि उन्हें वो लोन लौटाना है, तो अच्छे से उस पैसे को यूटिलाइज करेंगे, इंटरनली कोशिश करेंगे कि वो उस इंफ्रास्ट्रक्चर से कुछ और रिसोर्सेज जनरेट करें, जिससे वो उन मार्केट बोरोइंग्स को जो भी हेफा से उन्हें पैसे मिले उसे वो लौटा सकें और हेफा अल्टीमेटली जहां से उसको फाइनेंस मिला है वो अल्टीमेटली उस फाइनेंस को भी लौटा सके। तो ये हमारा रिक्वायरमेंट था हेफा का, इसके पीछे ये हमें पॉइंट्स देखने को मिलते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके लिए एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और अपने आंसर्स हमें कमेंट्स के थ्रू बताइए। हमें इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का। तो thank you friends for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर से लाइक करना, हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। तो आपकी कोई क्वेरी है आप हमें मेल कर सकते हैं, हमें अपडेट्स के लिए फेसबुक और टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, और अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो व्हाट्सएप या फिर कॉल भी कर सकते हैं, ये नंबर आपको यहाँ पे दिया है। और साथ ही साथ जो हमारी फ्री लर्निंग ऐप है Everstudy Classes की एंड्रॉइड ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन्स पे, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और बाकी सभी डिटेल्स के लिए आप हमारी जो वेबसाइट है www.everstudy.co.in वहां भी विजिट कर सकते हैं। Thank you, take care.